हेलो गाइज वेलकम अगें टोड़े वी आर गोईंग तो स्टार्ट न्यू सेरीज एच्टेट कोमन मैट्स यानि कि जो जन्नल अप्रिटूड आता है हमारा दस नंबर का आज हम वो स्टार्ट कर रहे हैं प्रिविस एर पेपर्स के आज हम करेंगे 2017 वाला पेपर जो एच्टेट टीजटी मैट्स का आये था उसमें जो कॉमन सेक्षन आये था जन्नल अप्रिटूड का फिर एक के करके हम सारे प्रिविस एर पेपर्स के जन्नल सेक्षन करेंगे उसके बाद हम करेंगे एच्टेट टीजटी मैट्स और तो स्टार्ट करते हैं, from the first questions, income of A is 20% less than income of B, how much percentage is B income more than income of A, क्या क्या रखा है हमें इस questions के अंदर, कि जो income है A की वो 20% less है किसे income of B से, हमें find out करना है कि कितने percentage जो B की income है वो A से ज्यादा है, B income more than income of A, हमें four answers यहां पर given है, तो हमें solve करके बताना है कि कौन सा हमारा इसका answer होगा, तो इस type के questions को आपको कैसे करना है, यह very important questions है, यह हर बार, लगबग हर बार यह paper में पूछा जाता है, as that TGT maths के अंदर, हमें से इस type का questions पूछा जाता है, तो कई बार यहां पर 20% less दे ब citit है, कई बार, यह 20% more दे देगा आपर, तो हमें क्या करना है, जितना भी 20%, 25% جो भी less दे रका हैं, उसको हमें solve करती होगे, उसको हमें उपर रखना है, फिर less होगा है, तो मिस कोई भी चीज अपने आपमें क्या होती है, 100% होती है, तो जो less हुई है, उसको हम 100 में से minus क तो कितना आगया एटी फिर हमें उसकी परसंटेज बतानी है तो परसंटेज के लिए हम क्या करते हैं इंटू में हंडर्ड करते हैं तो डारेक्ट हमारा आंस्वर आ जाएगा यहां पर हमारा 25% यानि कि जो बीगी इंकम है वो 25% मोर है किसे इंकम ओफ ए अगर यहां पर इस क में हम क्या करते हैं 20 फिर जो बढ़ी हुई है उसको नीचे लिखते हैं हम और इंटू में क्या कर देते हैं यानि कि इस ट्राइब के कृश्चन को आपको इसी तरह से शोल करना है अगर लैस कह रखा है लैस या मोर जो भी कह रखा है वो तो हम उपर लिख देंगे फिर लै कि यहां पर 20 और नीचे के आ जाएगा उसका बढ़ा हुआ पार्ट 120 यानि कि कोई भी पार्ट अपने आप में 100 परसेंट है तो बढ़ेगा तो कि वो कितना लेस था 20 परसेंट तो लेस होके 80 20 बाइटी इंटू में 100 कितना आ गया हमारा 25 परसेंट यानि कि जो सेकेंड आंसवर है वो हमारा क्या है राइट आंसवर है सेकेंड देखते हैं how many 9 are there which are followed by 9 इन गीवन सीरीज एक हमें सीरीज गीवन है और हमें यह पूछा गया है कि 9 के बाद 9 कितने टाइमस यहां पर सीरीज के अंदर आया हुआ है क्या क्या रखा है which are followed by 9 इन गीवन सीरीज यानि कि कितने 9 है जो 9 के बाद आ रहे हैं तो यहां हमें में गांट करना ए रिचल आसी feeling type का मशा सांस है तो इसमें 9 के बाद 9 इन गहीं पर इसमें 9 के बाद 9 फिर इसमें 9 इन इन गीवन के बाद 9 यह 1 यह 2 यह 3 फिर यहांबी 9 नाइन के बाद 9 आ रहा है 4, यहांपे 9 के बाद 6 आ रहा है 9 के बाद 7 आ रहा है 9 के बाद 6 आ रहा है 9 के बाद 9 आ रहा है तो ऐसे कितने 9 होगे जो 9 के बाद 9 आ रहे हैं तो ऐसे कितने 9 हमारे यहां पे 5, so answer is third part Next, 3 by 7 part of a bucket can be filled in 1 minute यहां से आपको क्या देखना है यानि कि त्री बाइज जो सेवन पार्ट है वो कितनी देर के अंदर यहां पे फिल हो रहा है जो बकेट है वो कितनी देर के अंदर वन मिनिट के अंदर कितना बकेट का कितना पार्ट फिल हो रहा है त्री बाइज यानि कि टोटल पार्ट है हमारा यह क्या है हमारा टोटल पार्ट है इस ट्राइज के किसंस में हमें क्या करना होता है नीचे हमारा टोटल पार्ट होता है उपर कौन सा है जो हमारा फिल हुआ है यानि कि वक्केट के अंदर जो हमारा पार्ट फिल हुआ है यानि कि यह जो पार्ट है वो कितने टाइम के अंदर हमारा फिल हुआ है वन मिनट के अंदर अब टोटल पार्ट सेवन है तो हमें तो यहां पर क्या बताना है रैस पार्ट तो rest part कितना बजगया? total हमारा 7 था, थार्ड वाला part हो हमारा fill हो गया, तो remaining part rest part कितना बजगया? 4, तो यहां पर 3 वाला part हो फिल हो रहा है, तो 1 minute में कितना होगा? sorry, 1 part कितनी minute में होगा? 1 by 3 में, हमें तो उसका 4th part बताना है, यानि कि into में क्या हो जाएगा? 4, यानि कि 4 अकॉन में 3 मिनट के अंदर क्या हो जाएगा? वो हमारा fill हो जाएगा, तो means कौन सा option यहां पर write होगा? हमारा 4th वाला part यहां पर write होगा, एक बार फिर से देखो, यानि कि 3 by 7th part, bucket का fill हो रहा है, कितनी देरियों के अंदर हमें टाइम दे रखा है, वन मिनट के अंदर, इसने ये पूछा है कि जो rest part बच गया, bucket का वो कितने टाइम के अंदर, कितने मिनट के अंदर यहां पर fill होगा, तो हमें बता है, नीचे क्या होता है, हमारा total part होता है, यानि कि ऊपर हमारा जो third है, यानि कि third part हमारा fill होगा है, वन मिनट के अंदर, तो remaining part कितना मिच गया, four, तो one part कितने के अंदर होगा, one by three के अंदर, हमें rest part बताना है, तो जो fourth वाला part हो, कितने देर के अंदर होगा, हमारा four upon में, three minutes, next करते है, fourth questions, यानि कि कोई भी number है, अगर हम divide कर रहे है, eight, twelve और fifteen से, तो वो हमेशा क्या देता है, remainder five देता है, then number is, हमें number बताना है, इन मेंसे कि वो कौन सा number होगा, कि इन से divide करने पे, always gives remainder five, ठीक है, इस टाइब की questions को, हम किस तरह से करते हैं, जो भी हमें संख्या यहां पे दे रखी है, उनका हम क्या find out करते हैं, सबसे पहले, LCM find out करते हैं, ठीक है, तो हम इसका LCM find out करेंगे, eight, twelve और fifteen, यहां पे कितना आ गया, four पे six पे यह फिफिटे, अब three से करेंगे यहां पे, five कितना LCM आ गया यहां पे हमारा, twenty, ठीक है, sorry, LCM, यहां पे हमारा कितना आएगा, इसको देखो, four पे, यह six पे, यह fifteen पे, यह two पे, यह three पे, यह fifteen पे, two two जा four, four three जा, twelve, यहां पे कितना आएगा, इसको solve करेंगे तो, LCM क्या आ गये हां पे, one twenty, अब हमें क्या करना है, इसने यह खाए, यह खाथा कि, हाँ पे हमेशा, gives remainder क्या है, five, ठीक है, तो अगर remainder five हो गया, तो one twenty plus में five, कितना आ गये हां पे, one twenty five, यानि कि हमें, इन से divide करने पे, पे वो हमेशा क्या आता है, five remainder देता है, तो हमें क्या करना है, अब यह जो भी संख्या यहां पे दे रखी है हमें, इनको इन से divide करके देखेंगे, कि किस case के अंदर हमारा remainder हमेशा क्या बच रहा है, यहां पे five, तो ऐसी कौन सी संख्या होगी, हमें इसको इसे divide करेंगे, ठेक है, इस number को हाँ से जो हमारा lcm आया है, इसको हमारा lcm आया है, यहां पे one twenty, इसे divide करेंगे, कौन सी संख्या को होगी, इन सारी संख्या को हम अगर divide करके देखेंगे, तो इसी case में, इससे divide हो रहा है, और remainder क्या बज़ रहा है या पे 5 आ रहा है तो कौन सा option हमारा right हो जाएगा second फिर है find the smallest number such that if it is added to sum of square of 9 यानि कि वो smallest number हमें find out करना है कि जिसको add करने पे किसके square के अंदर 9 और 10 के square के add करने के बाद वो क्या बन जाए complete square हमें हापे obtained तो square of 9 and 10 क्या हो जाएगा 81 प्लस में 10 का square 100 that is 181 अब 181 के अंदर ऐसा कौन सा smallest number add करें कि ये complete square बन जाए तो हमें बता है ना 181 के नजदीक हमारा जो complete square बनता है वो 196 होता है 13 का तो 196 यानि कि 181 के अंदर कितना add करें कि 196 बन जाए क्योंकि आसपास हमारा complete जो square है वो वह ही बन रहा है तो number हमारा ही हाँ पर 0,3,8,15 है तो अगर 0 add करेंगे तो ये तो यही number बन गया इसने तो ये खाय कि इनके square के अंदर क्या add करें ठीक है तो direct हमारा answer क्या आगया ही हाँ पर 15 अगर हम वो smallest number है 15 जिसको add करने पर square किसके अंदर add करना है square of 9 and 10 के अंदर फिर 196 बनेगा वो 13 का complete square होगा so 15 is the right answer next day की simplification का किसान समय गीवन है तो solve करते हैं यहाँ पर कितना आ गया इसको solve करेंगे तो 26 और ये वो पर वाली add करते है 27 by 2 यहाँ पर क्या हो ज़िए ना 9 by 2 bracket से solve करेंगे यहाँ टू टू जाए अलसीम लेंगे 4 minus में 1 that is 3 by 2 आ गया ठीक है आप इसको solve कर देते हैं 27 by 2 9 by 2 इसको solve करेंगे यह लेके तो 6 बार minus है 6 minus में 3 3 by 2 6 minus में 3 क्या जाएगा 3 by 2 27 by 2 और ये क्या जाएगा 6 by 2 यह cancel यह direct हम इसको edge कर सकते हैं LCM हमारा 2 है ठीक है तो 27 minus में 6 by 2 आंसवर कितना आ गया 21 by 2 आप देख लेते हैं कौन सा हमारा option है यह क्या है 19 by 2 यह 21 by 2 है second option क्या है हमारा इसको solve करेंगे तो यह क्या है 21 by 2 यह 43 by 4 है यह 27 by 2 है so right answer क्या हो गया हमारे यहापे 21 by 2 ठीक है इसी type के सारे जो भी previous year में questions आये हैं वो सभी इसी type के questions होगे आपको उसके अंदर simplification का भी questions मिलेगा इसी तरह से आपको जैसे वो income वाला करवाया है इसी type के questions आपको हर सब देखने को मिलते हैं तो आप यहां से notes भी बना सकते हैं लास्ट में पेपर हमारे नवंबर में होगा एस्टेट का तब आप इसको रिवाइज करोगे तो as it is questions आपको आपको देखने को मिलेंगे इसी type के statement चेंज हो सकती है लेकिन जो हमारा common section आता है उसमें इसी type के questions आते हैं next करते हैं 7th average of 8 number is 12 if each number is increased by 2 इसने क्या क्या रखा है कि जो average है 8 number का वो कितना दे रखा है 12 तो उनका sum कितना आ जाएगा sum क्या आ जाएगा जो average हम है वो कैसे लिका होते हैं फिक है तो यहां पर क्या आ जाएगा यह sum हमारा 12 into 8 96 आ जाएगा से क्योंकि इसने यह क्या रखा कि average of 8 number is 12 इस number is increased by 2 then the average of new number तो हमेशे आपको strike के questions में क्या करना है कि जो average आएगी new number की वो भी क्या होगी increase पहले average कि 12 अब increase हर value increase होई है तो average भी हमारी increase हो जाएगी तो क्या आगे यहां पर 14 यानि कि fourth part हमारा इसका जो answer है वो 49 ठीक है how many numbers are there from 1 to 100 which are divisible by 7 यानि कि कितने numbers होंगे जो 7 से divisible होंगे किस किस के बीच में 1 to 100 तो यह हमारा जो questions है वो AP का questions है डारेक्ट हम किसे कर सकते हैं इसको AP से और वैसे अगर हमें इसको करना है sort form के अंदर 1 to 100 है total जो हमारे number से वो 100 है इसको 7 से divide करेंगे हम इस तरह से ठीक है तो यह हमारे यहां पर कितना आएगा 7 3 और यह 4 पर जाएगा 28 तो इसका direct answer कितना आएगा 14 अगर हमें इसको completely AP से solve करना है तो हम किस तरह से करेंगे 1 to 100 में 7 से divisible तो 7 14 21 और जो last number होगा जो हमारे 7 से divisible होगा 100 तक वो क्या आएगा 98 आएगा अब इसने यह पूछा है कि how many numbers are there from 1 to 100 यानि कि N के value पूछी है number of trunks पूछी है तो हमें पता है कि जो AP का formula होता है AN A plus में N minus 1 इंटू में D last term क्या है जो 7 से divisible है 98 first term क्या है 7 N minus 1 D क्या है D is the common difference 14 minus 7 A to minus 7 करने पे 7 आ गई है ठीक है तो इसको solve करेंगे तो यह कितना आए 7 plus 7 N minus 7 यह cancel out हो गया N की value निकान दी है 98 by 7 that is 14 यानि कि total number of trunks कितनी आगी जो 7 से divisible है 1 to 100 में वो कितनी आई है हमारी 49 कितनी आई हमों हमारी 49 फिर है which of the following fractions यह क्या है हमारे यह मेरे पास 2017 का ही पेपर है ठीक है यह क्या है मेरे पास 2017 का ही पेपर है आप देख सकते हो इसमें जो हमारे general sections के अंदर general aptitude में अचा है वो 10 questions हमारे यह हैं जो आज हमने इस वीडियो के अंदर करें which of the following fraction is greater than 1 by 3 हमें यहां से यह बताना है कि 1 by 3 से बड़ी fraction इन में से कौन सी है तो यहां पर देखो 1 by 3 का क्या मतलब है यानि कि जो numerator है numerator is 3 times less है किससे denominator से less than denominator ठीक है ऐसा ही लिखा हुआ है लेकिन हमें तो यहां पर greater than 1 upon 3 चाहिए ठीक है तो हम पहली वाली जो fraction दे रखेंगे उसको देखते हैं 27 upon 82 है इसमें हमने देखा कि 27 को हम 3 से multiply करें क्योंकि इस fraction से हमने यह यहां पर देखा है कि यह जो numerator है वो 3 times less है denominator से तो इसमें हम देखेंगे कि 27 की 3 से multiply करेंगे तो 81 और 81 क्या है less है 82 से ठीक है लेकिन हमें तो क्या सही है आपे greater तो यह option हमारा neglect हो गया फिर हमें इसको second part देखते है 20 upon 61 है इसमें भी देखा 20 into 3 60 60 आगया और 60 किससे less है 61 से लेकिन हमें तो यहां पर greater चाहिए greater than 1 upon 3 इसका third part देखते हैं third क्या है हमारा 16 upon 45 तो हमने देखा कि 16 को 3 से multiply करें तो 48 48 numerator हमारा greater है 45 से हमें greater than 1 upon 3 similarly हापे क्या आएगा हमारा जो fourth part है 51 upon 154 अगर हम 51 को 3 से multiply करते हैं 153 यह less आता है 154 से लेकिन हमें क्या चाहिए greater तो कौनसा option हमारा right हो जाएगा third वाला क्योंकि 16 upon 45 है वो 1 upon 3 fractions से क्या है greater है तो कौनसा option हमारा right हो गया है हापे third वाला फिर है इसका last 10 वाला questions general attitude का find the smallest number such that by multiplying it with 24 एक complete square number is obtained वो हमें smallest number है आपे find out करना है कि जिसको 24 से multiply करने के बाद एक complete square बन जाएगा अगर मैं 24 को 2 से multiply करूंगी तो 48 आ रहा है वो complete square नहीं है 24 को 3 से multiply करूंगी तो 72 आ रहा है वो भी complete square नहीं है 24 को 4 से multiply करेंगे तो 96 वो भी complete square नहीं है बट 24 को अगर हम 6 से multiply करेंगे 144 आएगा और यह किसका complete square होता है 12 का So answer is 6 यह smallest number हमारा क्या होगा 6 होगा जिसको हम 24 से multiply करने के बाद हमें क्या प्राप्त होगा हमें के complete square प्राप्त होगा ओकी गाइस यह सीरीज आई होप आपको अच्छी लगी होगी ऐसे हम previous years का common sections करेंगे अलग-अलग years की जो paper होगे आज हमने किया है 2017 का कल वाली वीडियो में हम करेंगे 2018, 19, 20, 21, 22 ठीक है जो आपके estate 2023 में बहुत helpful रहेगी यह क्योंकि सारे जो हमारा common section आता है अगर हम सारे questions को इसको यहाँ पर revise करके जाएंगे paper में तो हमें इसी टाइप के questions 2023 में estate में मिलने वालेगे I hope आपको यह series बहुत अच्छी लगी होगी अगर फिर भी आपको किसी questions में doubt है तो आप comment section में comment करके पोच सकते हो Thanks everyone